Hello guys, welcome to my youtube channel English literature. आज के वीडियो का हम लोग का टॉपिक रहने वाला है Silas Marner, जो कि George Eliot का one of the famous play है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, आपके लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट करके भी बताइएगा। और, और थोड़ा ध्यान दीजिए, बहुत ही अच्छा प्ले है और बहुत ही ईजी लैंग्वेज में है, मतलब इससे ज़्यादा ईजी क्या होगा, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में। तो प्लीज़ आप ध्यान दीजिएगा और प्लीज़ आपके लिए हेल्पफुल है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। So far as George Eliot Silas Marner is concerned, it is a social, realistic and devotional novel. George Eliot का जो Silas Marner है वो एक सोशल, सामाजिक, रियलिस्टिक एंड डिवोशनल नॉवेल है, which was published in 1861, जिसको कि 1861 में पब्लिश्ड किया गया। Holds a higher place than any one of Eliot work, और इलियट वर्क, इलियट के सारे वर्क में एक हायर प्लेस रखता है, मतलब Silas Marner इलियट के सारे वर्क्स में मतलब इम्पॉर्टेंट है, मतलब सिलास के सारे वर्क्स में इम्पॉर्टेंट है और एक हायर प्लेस पे है, सबसे ऊंचे प्लेस पे है। The novel also deals a unique story. Novels का जो स्टोरी है बहुत अच्छा है, plot, title as well, novel का सारा कुछ काफी अच्छा है, है और काफी इंटरेस्टिंग नॉवेल है। Henry James a great American novelist, Henry James जो एक ग्रेट अमेरिकन नॉवेलिस्ट है, अमेरिकन नॉवेलिस्ट है, nicely portrays the literary greatness of George Eliot. George Eliot के, के ग्रेटनेस के बारे में कहते हैं, एंड सेज, और, और लिखते हैं और कहते हैं, she is a novelist of novelist. ये ऐसा George Eliot के बारे में कहते हैं, अमेरिका के पोएट है कौन, Henry James. The novel Silas Marner is a remarkable one for many reason. Silas Marner जो नॉवेल है उसको ढेर सारे रीजन की वजह से रिमार्केबल है, मतलब याद रखने योग्य है। It is a social novel, a well constructed novel, deals with a short story. यह एक सोशल सामाजिक नॉवेल है और constructed novel, a well constructed novel अच्छे से लिखा हुआ है, डील्स ए शॉर्ट स्टोरी, जो कि एक शॉर्ट स्टोरी से डील करती है, which is a very interesting, जो कि काफी इंटरेस्टिंग है, एंड कंप्लीट मीनिंगफुल, और पूरी तरह से मीनिंगफुल है। This novel took 4 months of George Eliot to write, then was successfully published in 1861. मतलब इस नॉवेल को लिखने में George Eliot का टोटल 4 मंथ लगा और उसके बाद 1861 में इसको पब्लिश्ड किया गया। The story start with, तो यहाँ से स्टोरी है, Silas Marner who is poor cloth weaver, जो कि पुअर क्लॉथ वीवर मतलब कपड़ा बुनने वाला रहता है, लिव्स इन लैटन यार्ड, जो कि लैटन यार्ड में रहता है, along with his close friend William Dane. William Dane उसका एक क्लोज फ्रेंड है, उसके साथ Silas Marner रहता है। Marner always maintain a happy life. Marner जो हमेशा है ना एक अच्छा लाइफ मेंटेन रखता है, and he works hard so he Respected and believe by everyone in Leyton Yard, मतलब हमेशा अच्छा लाइफ मेंटेन रखता है और काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है, मतलब अपनी लाइफ अच्छे अच्छा लाइफ को मेंटेन रखने के लिए। इस वजह से इसको लैटन यार्ड में सब इसके रिस्पेक्ट करते हैं, सब इस पर यकीन करते हैं। He loves a beautiful girl Sarah, एक सुंदर सी लड़की से वो प्यार भी करता है जिसका नाम है Sarah. Both Marner and Sarah love each other, दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, शरा और Marner. William Dane is also taking interest in Sarah. William Dane जो कि शैलाश का ही फ्रेंड है, साइलाश का ही फ्रेंड है, वो भी शरा को मतलब पसंद करता है। Silas Marner and a Dane are the member of small religion community. एक स्मॉल छोटा सा धार्मिक कम्युनिटी है कोई, जिसके दोनों मतलब मेंबर रहते हैं, Silas Marner और William Dane. Dane wants that Sarah Sarah would love him. Dane ये भी चाहता है कि शरा उसको भी पसंद करे, उससे प्यार करे। Once the religion community calls all the member to appear in meeting. एक बार मतलब रिलीजन कम्युनिटी के सारे मेंबर को एक मीटिंग में बुलाया गया, because क्योंकि a little money was been lost from the club, क्योंकि क्लब का जो है छोट मतलब मनी जो है थोड़ा चोरी हो गया था, थोड़ा पैसा मतलब चोरी हो गया था क्लब से। And Marner has been charge to take money, और मार्नर के ऊपर चार्ज लगाया गया था कि वो पैसा लिया हुआ है। He is very shocked at this charge and decided to leave Layton Yard. Marner जो है, जो कि काफी मेहनत से अच्छा लाइफ मेंटेन करता था, मेहनत करता था काफी, उसको काफी शौक हुआ इस चार्ज से कि उसके ऊपर ये चोरी का चार्ज लगा हुआ है, इसलिए वो लैटन यार्ड छोड़ देता है। Losing faith in man and God, अब उसका किसी पे विश्वास नहीं रहा, ना ही दो कोई आदमी पे ना ही गॉड में। He was betrayed by his bosom friend, और उसको अपने खुद के फ्रेंड के द्वारा धोखा दिया जा रहा था, विलियम डेन। विलियम डेन के सारा विलियम डेन का प्लान था ताकि ये जो सरा है विलियम डेन को पसंद करने लगे। By charging the crime of theft Sarah also break her relation with Marner. और जैसे ही शैलाश के ऊपर मतलब चोरी चोर होने का मतलब आरोप लगा तो शरा भी उसके साथ अपना रिलेशनशिप तोड़ लेती है because of his charge, उसके चार्ज की वजह से। Marner is himself helpless guy and settle himself in Raveloe. मतलब मार्नर जो है मतलब एक हेल्पलेस गाय की तरह हो जाता है, मतलब कोई उसका हेल्प नहीं कर रहा होता है, एंड खुद सेटल हो जाता है। रेवेलो एक जगह है, वहां पे ये सेटल हो जाता है। And leading his life as a tired man, और एक टायर्ड मैन की तरह अपना लाइफ मतलब स्पेंड कर रहा होता है कि अब इसके लाइफ में कुछ नहीं बचा है, ऐसा लाइफ स्पेंड कर रहा होता है। He himself is very upset, वह खुद मतलब खुद से बहुत ज्यादा अपसेट रहता है, उदास रहता है। ऑन the other side, अब दूसरी ओर है, ये दोनों स्टोरी कहीं आगे जाके मिल जाती है, तो आप आगे अब दूसरी ओर ध्यान दीजिएगा। On the other side two brother lives in Raveloe. Raveloe जहाँ पे सिलास लैटन यार्ड छोड़कर रेवेलोय रहने आया, तो वहीं पे दो भाई रहते थे।
Their father is the local squire, उसके पिताजी और लोकल स्क्वायर मतलब लोकल जमींदार थे। Therefore they are well off off financially, इसलिए उनका फाइनेंशियली जो कंडीशन है उन दोनों भाई का काफी अच्छा था। But the youngest Dunstan is a gambler और ड्रंकर, लेकिन जो छोटा भाई था डंस्टन नाम है उसका, एक गैम्बलर जुआ खेलता था और ड्रंकर मतलब शराब वराब पीता था। वाइल द ओल्डेस्ट गॉडफ्राय, वहीं जो बड़ा था गॉडफ्रे नाम था जिसका, has a secret wife who is an अफीम एडिक्टेड। उसकी एक वाइफ थी जिसके बारे में वो किसी को नहीं बताया था और वो उसकी जो वाइफ है वो अफीम एडिक्टेड थी, अफीम का उसको आदत था, मतलब नशे का आदत था। वन डे, एक दिन, डंस्टन स्टील सिलास गोल्ड, सिलास का गोल्ड होता है मतलब चोरी कर लेता है डंस्टन, क्योंकि वो ड्रंकर और गैम्बलर रहता है तो चोरी कर लेता है सिलास का gold. And is ran away, और भाग जाता है, never to be seen again. और उसके बाद इस नॉवेल में या फिर उसके बाद वो कभी देखा ही नहीं गया, मतलब उस दिन जो डंस्टन सिलास का गोल्ड लेके भागा उसके बाद कहीं सिलास का गोल्ड लेने के बाद वो दिखा ही नहीं। While Silas is mourning the loss of his only friend his gold Molly, और वही सिलास मतलब गोल्ड खोने के बारे में अपनी एक फ्रेंड को बताता है जिसका नाम है Molly. Once Godfrey's wife come out along with his daughter to looking for Godfrey. एक बार गॉडफ्रे की वाइफ मतलब उसको ढूँढने के लिए अपने डॉटर, उसकी एक छोटी सी बेटी रहती है उसके साथ बाहर आती है गॉडफ्रे को ढूँढने के लिए, जिसके बारे में गॉडफ्रे किसी को नहीं बताया हुआ होता है। The women stops in the way, रास्ते में वो वुमेन औरत रुकती है, टू have some अफीम, कुछ अफीम फिर से कुछ नशा करने के लिए रास्ते में रुकती है, एंड लेज डाउन, और वहीं लेट जाती है, गिर जाती है। द वन ईयर गर्ल, और एक साल की जो बच्ची है वो वॉन्डर अवे, वो भी कहीं गुम हो जाती है, इधर इधर हो जाती है, भटक जाती है। She reaches in Silas house, और वो जो छोटी सी बच्ची है वो सिलास के हाउस में पहुँच जाती है भटक के, एक साल की बच्ची है जो सिलास के हाउस में पहुँच जाती है। Silas take care of the little girl when and when he discovered her, वो सिलास क्या करता है उस छोटी बच्ची का ध्यान रखता है। And when he discover her mother dead, और जब सिलास, सिलास को पता चलता है कि उसकी माँ मर चुकी है, ही एडॉप्टेड हर, ही एडॉप्ट्स हर, और तो उसको गोद ले लेता है। Marner names this child Eppie, और उस चाइल्ड का, उस जो चाइल्ड है उस चाइल्ड का नाम मार्नर रख देता है Eppie. On the other hand, वहीं दूसरी ओर Godfrey refuses to recognise his dead wife in front of his friend, और अपने फ्रेंड के सामने गॉडफ्रे जो है अपनी वाइफ को रिकॉग्नाइज, मरी हुई वाइफ को रिकॉग्नाइज करने से मना कर देता है, क्योंकि उसकी वाइफ अफीम एडिक्टेड रहती है तो इस वजह से उसकी वाइफ का डेथ हो जाता है। तो गॉडफ्रे उसी टाइम जिस टाइम ये रास्ते में रुकती है अफीम लेती है और गिर जाती है। तो ये गॉडफ्रे जो है अपनी वाइफ को पहचानने से भी मना कर देता है, उसको तो छुटकारा ही चाहिए होता है क्योंकि उसकी जो मतलब वाइफ के बारे में ऐसे भी किसी को बताया नहीं रहता है।
The arrival of Eppie in Silas life creates new interest. Silas की लाइफ, साइलास की लाइफ में एपी का अराइवल एक नया इंटरेस्ट क्रिएट कर देता है उसके लाइफ में। He loves her as father loves his daughter. वो उसको बहुत प्यार करता है, जैसे कोई पिता अपने पुत्री से करते हैं वैसे ही साइलास जो है उस एपी से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। His one motto to please Eppie. उसका साइलास का जो एक ही लाइफ का मोटो रहता है क्या कि उसको एपी को खुश रखना है। Eppie grow into a pretty girl. अब एपी एक बहुत सुंदर लड़की बन जाती है ऑफ 18 इयर्स ओल्ड, 18 इयर्स ओल्ड की, मतलब कुछ समय बाद आफ्टर 16 ईयर एपी जो है 18 इयर्स ओल्ड की लड़की सुंदर सी बन जाती है। She fall in love with Aaron. उसको एरोन से, एरोन से प्यार हो जाता है। The son of Dolly Winthrop, जो कि डॉली विंथ्रॉप का सन बेटा रहता है। The neighbour of Marner, जो कि मार्नर का नेबर है, मतलब पड़ोसी है। Who also loves Eppie, और वो भी एपी से प्यार करता है। Though Marner does not like Aaron, Aaron को मार्नर पसंद नहीं करता है because Aaron does not take interest in any work, क्योंकि एरोन कोई भी काम में इंटरेस्ट नहीं लेता है, मतलब कोई भी काम नहीं करता था, इस वजह से साइलास जो है मार्नर को पसंद नहीं करता है। कोई भी पिता यही चाहता है कि, कि उसकी बेटी को मतलब अच्छा लड़का मिले और एरोन कोई वर्क में इंटरेस्ट नहीं लेता था, इस वजह से साइलास जो है एरोन को पसंद नहीं करता था। Once Godfrey come to reveal with view to searching his daughter. एक बार जो गॉडफ्रे जो अपनी वाइफ को पहचानने से इनकार कर दिया था, उसको अपनी बेटी के बारे में पता चलता है और वह मतलब उसको सर्च करने के व्यू से आता है। When he comes to know, जब उसको पता चलता है that is, that Eppie is, Eppie is his own daughter, कि एपी जो उसकी अपनी बेटी है, ही along with his wife Nancy, वो अब दूसरा शादी कर चुका है, अपनी वाइफ नैन्सी के साथ आता है, है, है। Nancy want to bring their daughter to their own home, और अपनी वाइफ नैन्सी के साथ आता है और जो एपी है उसको अपने घर ले जाना चाहता है, अपनी बेटी को अपने घर ले जाना चाहता है। But Eppie is not willing to not willing to accept the new found relation. लेकिन एपी जो होते हैं कोई इंटरेस्टेड नहीं होते कि उसको नया रिलेशन चाहिए ही नहीं होता है कि हाँ जो न्यू मतलब उसके मिले हैं ये जो गॉडफ्रे और नैन्सी, उसको कोई इंटरेस्टेड नहीं होता है एपी को। She prefer to live with Silas Marner, वो Silas Marner के साथ एपी रहती है। Who was father the all her all these years, जो कि इन दिनों जो सैलास, Silas Marner जो एपी की देखभाल किए थे वो उन्हीं के साथ रहना चाहती है Eppie. Silas is very pleased with Eppie. Silas जो है एपी से बहुत खुश होता है। He marries Eppie to Aaron. अब एपी का शादी ये एरोन से भी करवा देता है। Silas lives with Eppie and Aaron happily, और सिलास अब एपी और एरोन के साथ हैपली मतलब खुशी से रहने लगता है। तो प्लीज अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है, आपके लिए हेल्पफुल है, आपके सिलेबस का है और आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आती है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके, कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा, और ये भी कमेंट कीजिएगा आगे आपको।